हमारे बीच उपस्थित पूर्व विधायक श्री मंगल सिंह बोबोंगा जी उपस्थित है और आज यहाँ माझी महल में एक अति महत्वपूर्ण बैठक था। इस बैठक में जो है हमारे आंदोलनकारी दुखीराम मार्डी जी काफ़ी चर्चित माने इस क्षेत्र का आंदोलनकारी है और उन्होंने यहाँ पर समर्थन देने का, इंडिया गठबंधन को समर्थन देने की बात कही थी पिछले दिनों अखबार के जरिए, और आज उन्होंने इनको जो है सबके सभी के समक्ष इस बात को रखा। उनका कुछ मुद्दा होगा आंदोलनकारियों को, उस मुद्दे को रखे होंगे गठबंधन के समक्ष, और हम लोग चलिए जानते हैं क्या क्या मुद्दा है और कौन सा मुद्दा पर उन लोगों ने सहमति जता के उनको समर्थन दिए हैं। नमस्कार, जोहार।
नमस्कार, जोहार।
तो सर, आज जो यहाँ एक बैठक था माझी महल में हमारा घाटशिला आंदोलनकारियों का, आप लोगों का माने कौन सा किस मुद्दे पर आप लोगों ने समर्थन दिया?
देखिए, झारखंड अलग राज्य आंदोलनकारियों का सबसे बड़ा एक जो चीज़ है आज की इस मीटिंग का ऑर्गेनाइजर तो जो है ना झारखंड आंदोलनकारी साथी जो है दुखीराम मार्डी जी ने किया था।
जी। जी। जी।
और ये आपको एक चीज़ बता दें कि पूरे राज्य के आंदोलनकारी जो लोग हैं, ये आंदोलनकारी इंडिया के पक्ष में आज समर्थन दे रहे हैं।
जी। जी। जी।
ये एक अलग राज्य का जब मामला था तो अलग राज्य का मामला ऐसा था कि झारखंड अलग राज्य का अर्थ था कि झारखंडियों को भी स्वतंत्रता और स्वशासन का वो जनवादी अधिकार मिले, जो जनवादी अधिकार भारत देश के अंदर में अन्य राज्यों के लोगों को मिला हुआ है।
जी।
तो ये इसी प्रक्रिया के तहत ही था। तो ठीक है, अलग राज्य का आंदोलन उस समय सोच नहीं थी कि लोगों को पेंशन मिले, ये एक सोच नहीं था कि अलग राज्य के आंदोलनकारियों को सम्मानित मिले।
हम्म। जी।
लेकिन आज जब झारखंड अलग राज्य के बाद सरकार ने इस चीज़ का घोषणा किया तो निश्चित रूप से ये लोगों की भी कंडीशन है कि जो सही आंदोलनकारी है, कोई आंदोलनकारी छूटे नहीं।
जी। जी।
इसी राज्य के राज्य बनाने में जिनकी भी भूमिका रहा है, जिसने भी थोड़ा सा भी अपना जो है समय गंवाया है, तो उन आंदोलनकारियों की चिन्हित और पहचान हो, उनको सम्मान मिले, ये तो एक है कंडीशन।
जी।
और चूंकि samir mahanti को साथ देना, samir mahanti एक लड़ाकू संघर्षशील और चूंकि आजसू का प्रोडक्ट है वो भी, और उसने भी काफ़ी जेल कटा है, लड़ाइयाँ लड़ा है उसने, अब इस इलाके के लिए वो बिल्कुल पहचान के मोहताज भी नहीं है।
जी।
तो हम लोग एक लड़ाकू साथी को जो है उस रूप में ही मदद कर रहे हैं कि वो आंदोलनकारियों का एक सपना को एक है कि वो ज़रूर साकार करेंगे, पूरा करने की दिशा में एक आवाज़ उठाएंगे। वो चीज़ें उनकी ज़िंदगी, उनकी जीवनी हम लोग अक्सर देखते हैं कि सिंपल आज भी है विधायक होने के बावजूद भी। और आप सभी लोग एक जानते होंगे कि विधायक बनने के बाद की जो रुतबा है, आज जो सांसद का जो है चुनाव लड़ने के बावजूद उनकी जो रुतबा आप देख ही रहे हैं कि कोई कफिला उफिला नहीं, बिल्कुल सिंपल में एक आया है। इनकी सरलता, इनकी सहजता, इनकी लड़ाकू जो है पृष्ठभूमि, इसको देखते हुए सभी आंदोलनकारियों ने इस चीज़ को महसूस किया है कि ऐसे आदमी का सदन जाना बिल्कुल ज़रूरी है। इसलिए हम लोग जो है ना इनको एक एक्चुअल में जो अपनी सशर्त जो है कंडीशन नहीं रखे हम लोगों ने, लेकिन हमकी दर्द, पीड़ा और ये भावनाओं को समझता है, इसलिए हम लोग जो है आपको samir mahanti को हम लोग तय दिल से, खुले मन से और बेबाक तरीका से उनको मदद कर रहे हैं हम लोग।
अच्छा, तो माने आप लोगों को ऐसा कोई मांग नहीं था जैसे हम लोग पेपर के
हाँ, ऐसा कंडीशनली हम लोग मांग नहीं रखे, तो मांग तो हम लोग रखेंगे उसके बाद भी।
अच्छा।
और बहुत सारे लोग पहले से लोग कंडीशन रखते हैं, बात रखते हैं, आश्वासन देते हैं, तो ये आश्वासन फिजूल और बकवास हो जाता है।
हम्म हम्म हम्म। जी।
इसलिए हम लोग पहले काम करें, उसके बाद उनको तो जब चाहे हम लोग बात करवा सकते हैं, बात बोल सकते हैं इनको। जो उनसे मिलना कोई कोई दूसरे लोग के जैसा नहीं है कि उनसे मुलाकात होगा नहीं।
मतलब माने बिना शर्त के आप लोगों ने जो है समर्थन दिए हैं।
हाँ, हम लोग शर्त जो है ना ऐसा कंडीशन नहीं रखे, लेकिन हाँ एक अपेक्षा है, उम्मीद है, जिस उम्मीद को जीतने के बाद हम लोग रखेंगे और आगे चल कर के भी रखेंगे हम लोग कि एक एक ही आंदोलनकारी जो है पहचान में छूटे नहीं, आंदोलनकारी लोगों को जो हक मिलना चाहिए वो हक से वंचित नहीं हो, जो जेल चला गया है उनको निश्चित रूप से सम्मान मिले और उनके लिए जो सरकार का जो सुविधा है वो सुविधा निश्चित रूप से एक एक ही मिलना चाहिए और उसके लिए जो है ना बात किया जाएगा। हम लोग बार्गेन और सौदाबाजी नहीं किया।
नहीं।
देखिए, narendra modi जब यहाँ आपके घाटशिला का आया था, घाटशिला में कॉपर का माइंस है और घाटशिला एक क्षेत्र है, जादूगोड़ा भी यूरेनियम का एक माइंस है।
जी।
आज ये तमाम माइंस एक बंद पड़ा हुआ है और यहाँ पर कभी फैक्ट्री बंद पड़ा है। रोजगार के बारे में कभी कुछ चर्चा नहीं किया उसने, रोजगार के सवाल पर तो टच भी नहीं किया उसने। और दूसरा जो है वो <coughs> एक हम ऐसे मुद्दा छोड़ गए जो चीज़ का है बकवास और फिजूल का बकवास है। यही लोग एक बात बोलते थे कि बाद में बात बोलेंगे कि ये चुनाव जुमला था, हम लोग ने ऐसा चुनाव में लोग बात बोलते हैं, ऐसा सारा चीज़ है। महंगाई की इशू पर कोई चर्चा नहीं किया, भ्रष्टाचार के सवाल पर बात नहीं किया। इसलिए आज बहुत सारी चीज़ बात बोला कि हम राम को लाए हैं तो उसको हम लोग, बाकी उनके अंधभक्त लोग बोलते हैं कि हम लोग उसी को लाएंगे, लेकिन हमारा सवाल इस चीज़ का है कि आपने राम को जब ला सकते हैं, भगवान को ला सकते हैं, तो यहाँ जो है संजय चौधरी जो फरार है झारखंड का रुपया लूट करके, उनको आप ला नहीं सकते। आप मेहुल चौकसी जिस पर जो है ना करप्शन का आरोप है, रुपया लेकर के भागा है, उनको आप ला नहीं सकते, लेकिन राम को लाने की बात करते हैं। ललित modi का नाम जो है ना, जो विजय माल्या है, ये सारे लोग भाग गए, वो लोग को आप ला नहीं सकते, लेकिन राम को लाए हैं। तो सवाल एक बनता है कि आप भाई, आप जहाँ आप घाटशिला आए थे, घाटशिला की बेरोजगारी, घाटशिला की किसानों की बदहाली और घाटशिला के लोगों की हालात पर चर्चा किए बगैर ये जो है एक लौट गए, एक जुमला दे करके चले गए। उसको केवल आदिवासियों की भावनाओं को बार्गेन करने के लिए, सौदा करने के लिए ये चीज़ तो कर लिया, ये चीज़ है। आप आपको एक चीज़ बता दें कि झार एक देश के अंदर में ये दो जो गुज-, गुजराती जो घूम रहा है, एक बताइए, ये दो आदमी है, दो आदमी और खरीदने वाला भी दो, बेचने वाला भी दो, खरीदने वाला भी दो, ये चार का जो है कंपनी बना करके चल रहे हैं। इसलिए ये देश का जो है एक जादूगर निकला है। narendra modi जादूगर है और अमित शाह सौदागर है। और ये जो सौदेबाजी कर रहा है कि हमने आदिवासी महिला को सर्वोच्च पद पर बैठाया है। एक समय आपको रामनाथ कोविंद को राष्ट्रपति बना दिया उसने। राष्ट्रपति बनाने के बाद उसने क्या किया, उसने S T S T S T S C atrocity act को जो है, जो उन्नीस सौ नवासी में लाया था जिसने जिस जो कानून को, वो कानून को ख़त्म करने की बात कर दिया उसने। उस कानून को ख़त्म करके जो है इन्हें एससी के अधिकारों को समाप्त करने का, आरक्षण ख़त्म करने की बात उस समय उसने किया। और एक आपका ठीक है सर्वोच्च पद पर बैठा करके उनको जो है ना गुलामी जैसा करवा रहा है, उनसे हस्ताक्षर करा करके, और आदिवासियों के अधिकारों का हनन हमारे आदमी द्वारा ही एक चीज़ कर रहा है। हम आपको एक उदाहरण देना चाहेंगे। बहुत सारा जो लोग ट्राइबल की ज़मीन पर जो लोग कब्जा करते हैं, ट्राइबल उसके मालिक हैं, लेकिन वो घर में नौकर जैसा है। तो ये अब हमको ऐसा लगने लगता है कि इनकी नाटक की भी एक वैसा ही है। <coughs> ठीक है, देश की सर्वोच्च पद पर बैठा करके मणिपुर के आदिवासियों को नंगा घुमाया गया, उस पर आपकी थोड़ा भी चिंतित नहीं है। देश की सर्वोच्च पद पर आदिवासी को बैठा करके मध्य प्रदेश में जिन व्यक्ति जो एक ब्राह्मण नेता ने वो मुंह पर पेशाब कर दिया, उन पर कोई टिप्पणी नहीं है, उस पर एकदम बिल्कुल मुंह सिला हुआ है। तो क्या देश के लोग जान रहे हैं, ये आदिवासी वर्ग के लोग भी जान रहे हैं कि ये बहुत बड़ा एक जो है सौदेबाजी है और ये बहुत बड़ा जो है नाटककार व्यक्ति है, कलाकार है, और इस कलाकारी को लोग एक समझते हैं। आपको एक अभी हाल के दिन में आपका छत्तीसगढ़ में जो चुनाव हुआ, चुनाव का परिणाम आया और आने के तुरंत बाद ही सरकार गठन ठीक से नहीं हुआ था, शपथ भी ठीक से नहीं लिया था लोगों ने पूरा कंप्लीट, लेकिन छत्तीसगढ़ का हसदेव अभयारण्य जो जंगल है, उस जंगल को अडानी को सौंप करके जो है पाँच लाख गाछ को काट दिया। ये एक जिंदा मिसाल है। इसलिए और इस सर्वोच्च पद में बैठाने के बावजूद भी आपने राम मंदिर की शिलान्यास में उनको न्योता देने की जरूरत नहीं समझे। <coughs> सर्वोच्च पद में बैठाने के बावजूद भी आपने जो है जो संसद भवन का आपका उद्घाटन में इनको बुलाने की जरूरत नहीं समझा। तो हम लोग समझते हैं कि इनको बैठा करके किस तरह से ये चीज़ जो है कारोबारी कर रहा है। ये बात को पूरा जो है झारखंड ही नहीं पूरे देश के अब आदिवासी लोग पहचान गया है। एक चुनाव के पीरियड में ही सारा चीज़ का है दिखाई दे रहा है। आपने चार हज़ार से ऊपर करोड़ के घोटाला को पार्टी में शामिल करा दिया, तो क्या वॉशिंग मशीन है वो साफ हो गए मधु कोड़ा का?
अपने हिमंत बिस्वा शर्मा को जो आप आसाम का है, उस सत्तर हज़ार करोड़ की घोटाला का व्यक्ति को आज सबसे जो है आप अच्छा आदमी समझे। राजा भैया जो चीज़ का है आपका कहाँ आपका यूपी का व्यक्ति जिस तालाब में बोलता है कि मगरमच्छ पाल के रखा है, अपने दुश्मनों को मगरमच्छ से जो है ना ख़त्म करवा, फिनिश करवा देता है, आज मगरमच्छ ख़त्म हो गया क्या? यानी आज उसकी कैरेक्टर बिल्कुल बदल गई। तो ये एक जो है ना, ऐसे समय में अगर उस चीज़ को ये चीज़ किया जाए, इसी को पलट करके देखिए तो एनडीए के नेताओं का जितना करप्शन है, आज निशिकांत दुबे का जो है, कौन जांच करेगा? कौन जांच करेगा? <coughs> यानी उनकी जांच कौन करेगा आखिर? अगर हम लोग बात बोले कि उनकी भी अवैध संपत्ति की जांच हो तो कोई जांच नहीं करेगा उनके उनके पास में जो रुपया है, ये तो देश में जब जो है इंडिया की सरकार बनेगी उस समय इनकी परिस्थिति सामने आएगा कि देश का सबसे बड़ा अगर लुटेरा साबित होगा, इस दुनिया का सबसे भ्रष्ट व्यक्ति अगर साबित होगा तो narendra modi होगा। तो ये बिल्कुल लोगों को धोखा देने के लिए, लोगों को ये चीज़ है, चुनाव के पीरियड में इस तरह से जो है हथकंडा अपनाया जा रहा है। कभी हम लोग ज़िंदगी में ऐसी चुनाव देखे नहीं है कि चुनाव आयोग का जो है लोग चुनाव से पहले जो है इस्तीफा दे दे। तो ये सारा चीज़ जो है ना, जो चीज़ कर रहा है, चाहे आलमगीर आलम से रुपया हो, बाकी ये चीज़ का है से रुपया हो, ये तमाम इलेक्शन के समय जो ये दिखाना चाहता है कि ये लोग कितना करप्ट लोग हैं और हम सबसे बड़ा ईमानदार। जनता को हम ये संदेश देना चाहते हैं कि आज का दो हज़ार दो हज़ार का चौबीस का जो चुनाव है, ये चुनाव कोई किसी को जिताने का चुनाव नहीं होना चाहिए, बल्कि ये चुनाव एक देश की लोकतंत्र और संविधान को बचाने का चुनाव है। और ये तभी देश बचेगा, तभी लोग बचेंगे जब देश का संविधान और लोकतंत्र जिंदा रहेगा। और इस देश में अगर चुनाव होगा और देश के अंदर में मजबूत एक विपक्ष, एक मजबूत पक्ष, दोनों एक की ज़रूरत है, तभी ये देश चलेगा, नहीं तो ये राजतंत्र पर आधारित होगा। और narendra modi एक पुतिन के रास्ते पर कदम बढ़ा चुका है, चाइना के रास्ते पर राजतंत्र की लाइन खींच खींची जा रही है, नाम का लोकतंत्र होगा। इसलिए इस देश की लोकतंत्र को जिंदा बनाए रखने के लिए और ये जो चीज़ है इस 2024 में सभी वर्गों के लोगों को एक बार सोच करके इंडिया गठबंधन के लोगों को चयन करने की ज़रूरत है, उनको चुनाव में जिताने की ज़रूरत है। ये बात तो एक ऐसा चीज़ है, 2014 में जब narendra modi आए थे तो जिस समय नारा लगा रहे थे कि हवाई चप्पल पहना हुआ व्यक्ति भी हवाई जहाज़ में चढ़ेगा, तो बहुत सारे जो है सूट बूट वाला आदिवासी लोग भी हवाई जहाज़ का दरवाज़ा अभी तक देखा नहीं।
हम्म, नहीं देखा आपका।
एक बहुत सारे लोग ट्रेन में एसी बोगी में चढ़ नहीं पाया है, ये आदिवासियों की दुर्दशा है। हम एयरपोर्ट के सवाल पर विरोध नहीं कर कर रहे हैं, बल्कि आदिवासी उस लायक हो जाएगा जो जिस दिन भूमि पत्र पुत्र उसके लायक बनेंगे, तब तो एयरपोर्ट तो छोड़ दीजिए, बाकी जेट विमान में उड़ने लायक हो जाएगा तो तब उसकी रास्ता खुलेगा। लेकिन अभी फ़िलहाल ऐसा कोई संभावना दिखता नहीं है। और ये ज़मीन आदिवासियों का है और आदिवासी ज़मीन के मालिक है, ज़मीन है तभी जिंदा है, इसलिए इनकी पेशा कानून के तहत इनकी ग्राम सभा का हम सैल्यूट करते हैं। उनकी भावनाओं का ख्याल जो है हर सरकार को रखना चाहिए। इसलिए आज एयरपोर्ट के लायक, वो भी international airport, international airport Tata company यहाँ खुला है, आपको टाटा कंपनी का यहाँ मानगो की सोनारी में उसका जो है उलग करके नहीं देखा है आदिवासी लोग कि हवाई जहाज का डायना किधर है, क्या ये चीज़ क्या है। अब जो है ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाइएगा। आपको हम गुजरात की विकास की मॉडल बात करता है, थोड़ा देर के लिए आप लोग बात सवाल खड़ा कर दिए। हमने गुजरात का भी दौरा किया, आदिवासी इलाकों का, सतपुड़ा का जंगल हो, चाहे तो आपका केवड़िया इलाका में सरदार वल्लभ भाई पटेल की स्टेच्यू लगाया हो, उसकी तो स्टेच्यू की चर्चा आपका यहाँ का कोफर जा कर के स्टेच्यू तैयार किया लोगों ने। लेकिन पचहत्तर टू गांव जो प्योर ट्राइबल गांव है, उस ट्राइबल को बिल्कुल उजाड़ करके बनाया गया। जब अमेरिका के राष्ट्रपति ट्रंप जी आए थे तो उन सारे लोगों को जो है पर्दा में डाला गया, लोगों को निकलने नहीं दिया गया। आदिवासी जिनकी ज़मीन पर ये स्टैचू बनाया गया उनको निकलने तक नहीं दिया गया, आज़ादी नहीं दिया गया। तो यही एयरपोर्ट का हासर स्थिति होगा। इसलिए अभी फ़िलहाल तो उनकी ज़रूरत इसलिए नहीं है कि जब तक ट्राइबल उसके लायक जो है ना इस भूमि पर तैयार नहीं होंगे, ऐसे चीज़ों का हम लोगों को कोई महत्व नहीं रखता, ऐसा चीज़ों के लिए तैयार।